हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति हूँ और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल EXAM HERE पर स्वागत है। फ्रेंड्स, हम MPSE 1 भारत और विश्व, INDIA AND THE WORLD, IGNOU की जो ये बुक है, इस बुक को हम कंप्लीट कर रहे थे, जिसका फर्स्ट चैप्टर मैंने कंप्लीट करा दिया है। सेकंड चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है, मतलब आधा चैप्टर मैंने इससे पहले वाली वीडियो में कवर करवा दिया था। इस वीडियो में हम बाकी बचा पार्ट करेंगे और हमारा ये वाला जो चैप्टर है इसका नाम है भारतीय विदेश नीति के अध्ययन के उपागम। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं हम आज की अपनी ये वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से मेरी उस वीडियो को जो है देख सकते हैं। आप इसका फर्स्ट पार्ट पहले देखिए, उसके बाद ये वाला देखिएगा, तो आपको जो चैप्टर है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर कोई चीज़ आपको प्रॉब्लम होती है समझने में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई जो है मैं आपको वहाँ पर दे दूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम वर्तमान विश्व व्यवस्था, मतलब आज का जो विश्व व्यवस्था है, इसकी रूपरेखा के बारे में देखेंगे। आधुनिक युग में विश्व के विभिन्न देशों के बीच अंतर्निर्भरता का सिद्धांत विभिन्न विषमताओं को जन्म देता है। जो पिछला वीडियो था जिसमें मैंने आपको अंतर्निर्भरता का जो सिद्धांत था जिसके बारे में बताया था, अंतर्निर्भरता का मतलब होता है कि जो देश है वो इंडिपेंडेंट ना होकर दूसरे देश पर डिपेंडेंट होना, ठीक है। तो इस अंतर्निर्भरता का जो सिद्धांत है इसने जो है बहुत सारी जो विषमताएं हैं उनको जन्म दिया है। एक गरीब या दुर्बल राष्ट्र सभी दृष्टि से शक्तिशाली देशों पर निर्भर है। जो गरीब या फिर कमज़ोर राष्ट्र है, देश है, वो जो है शक्तिशाली देश पर निर्भर है। वैश्वीकरण ने जो है इस चीज़ को और सुदृढ़ कर दिया है। इसके अलावा क्या हुआ है, राष्ट्र की संप्रभुता का इसमें क्या किया जाता है, अंतर्निर्भरता का सिद्धांत, इसके द्वारा क्या किया जाता है कि जो राष्ट्र की संप्रभुता है उसका उल्लंघन किए बिना जितनी भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉर्ट आउट, सॉर्ट आउट करने का जो है कोशिश किया जाता है। आजकल क्या होता है, विश्व के जो विभिन्न देश है वो आपस में ऋण के माध्यम से औद्योगिक विकास में लगे हैं, ठीक है। औद्योगिक विकास के लिए अगर हमें ऋण चाहिए या अपने घरेलू काम के लिए ही हमें अगर ऋण चाहिए या कोई प्रॉब्लम है, तो आजकल इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सारे ऐसे देश है या फिर बैंक या फिर हम कह सकते हैं बहुत सारी ऐसी संस्थाएँ हैं जो किसी जो विकासशील देश है उसको ऋण देते हैं ताकि वो अपना विकास कर सकें।
ठीक है, तो आजकल क्या होता है कि जो विभिन्न देश है वो ऋण के माध्यम से औद्योगिक विकास में लगे हुए हैं, जिससे परस्परता तो उत्पन्न होती है, साथ ही साथ सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक और लोकतांत्रिक क्षेत्र में विभिन्न देशों की व्यवस्था को क्षति हुई है। इससे हमें एक तरफ लाभ तो होता है कि हमें ऋण तो मिल जाता है ज़रूरत के टाइम पर, पर क्या हुआ, पर जो हमारी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और जो लोकतांत्रिक क्षेत्र है या फिर लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है, इस चीज़ को जो है क्षति पहुंची है। इससे क्या हुआ कि सरकारों में शक्तिहीनता, अलोकप्रियता और असंवैधानिकता की जो प्रवृत्ति है ये विकसित हुई है। वर्तमान समय में जो विकसित देश है वो क्या करती है, अपनी, अपना जो ओहदा है या अपनी जो श्रेष्ठता की भावना है, खुद को अच्छा समझने की जो भावना है, इसको छोड़कर जो है विकासशील देशों के साथ जो है काम करने लगे हैं, उनके, उनका जो है सहयोग लेने लगे हैं। ठीक है, विकासशील देशों का, के साथ मिलजुल कर आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में जो है अंतर्राष्ट्रीय जो नियम है और जो मान्यता है उसको अपना रहे हैं। ठीक है, इससे क्या हो रहा है, इससे जो सहयोगात्मक जो प्रवृत्ति है, ठीक है, सहयोगात्मक जो प्रवृत्ति है इसको बढ़ावा मिल रहा है और राष्ट्र राष्ट्र के बीच जो है सहयोगात्मक प्रवृत्ति का जो है क्या हो रहा है, संबंध जो है स्थापित हो रहा है। पर इससे क्या हो रहा है, इससे एक तरफ तो हमारा सहयोग बढ़ रहा है, जो देश है आपस में एक दूसरे की जो है सहायता करने लगे हैं, एक दूसरे के सहयोग से काम कर रहे हैं, तो इससे सहयोग तो बढ़ रहा है एक तरफ। वहीं दूसरी तरफ क्या हो रहा है, दूसरी तरफ जो बड़े-बड़े राष्ट्र है या फिर हम कह सकते हैं जो विकसित राष्ट्र है वो विकासशील राष्ट्रों के आंतरिक मामलों में भी हस्तक्षेप करने लगे हैं। ठीक है, जिस कारण जो विकासशील देश है उनमें असंतोष और कटुता की जो भावना है वो विकसित हो रही है और जिस वजह से रूढ़िवादी विचारधारा और उग्र राष्ट्रीयता जो है विकसित हो रही है। अगर हम उदाहरण लेकर देखें तो भारत की आंतरिक जो अर्थव्यवस्था है और जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, इसमें अमेरिका और विश्व की जो अन्य बड़ी बड़ी शक्तियाँ हैं, जैसे ब्रिटेन हो गया, फ्रांस हो गया, आईएमएफ हो गया या फिर जो विश्व बैंक है, ये जो है भारत में हस्तक्षेप की नीति अपना रही है। जिससे क्या हुआ, जिससे जो भारत की जनता है उनमें जो है आक्रोश बढ़ा है। आर्थिक क्षेत्र में वैश्वीकरण ने जहाँ एक तरफ भूमंडलीकरण की भावना को बढ़ाया, वहीं दूसरी तरफ कटुता को भी जन्म दिया है। इस व्यवस्था को भारत और विकासशील देशों पर ये जो व्यवस्था है, इस व्यवस्था को जो विकासशील देश जैसे कि भारत है, ठीक है, और जो विकासशील देश या फिर हम भारत कह सकते हैं, भारत भी विकासशील देश है। इसके अलावा भारत के जो पड़ोसी देश है, अफ्रीका जैसे हो गए, ठीक है, ये सारे जो विकासशील देश है उन पर जो है ये सारी व्यवस्था अगर हम देखे जाए तो इसको जो है थोपा गया है, ठीक है, जिससे नेहरू जी की जो गुटनिरपेक्षता नीति थी इसको भी धक्का लगा है। क्योंकि गुटनिरपेक्षता के अंतर्गत जो है क्या होता था, गुटनिरपेक्षता के जो समर्थक राष्ट्र थे वो अपने यहाँ जो काम है वो स्वायत्ततापूर्वक करते थे, ठीक है। बट ये जो नीति है, ये जो व्यवस्था है, इस व्यवस्था के कारण जो है गुट, जो गुटनिरपेक्षता की नीति है इसको जो है कहीं ना कहीं धक्का लगा है। यह है नेहरू की जो पंचशीलता का जो सिद्धांत था, ठीक है, पंचशील का जो सिद्धांत है जिसमें नेहरू ने जो है अपने कुछ सिद्धांत दिए थे, जैसे एक देश अन्य देश में जो है हस्तक्षेप नहीं करेगा, विश्व में जो है शांति व्यवस्था बनाए रखकर जो है सारा काम किया जाएगा, कुछ प्रिंसिपल्स थे नेहरू के, ठीक है। तो क्या हुआ, इस व्यवस्था के कारण नेहरू के जो ये पंचशील का जो सिद्धांत था इसको भी जो है धक्का लगा, ठीक है, क्योंकि जो बड़े-बड़े देश है, विकसित देश है, वो क्या कर रहे हैं, विकासशील देशों में जो है हस्तक्षेप कर रहे हैं। जो पंचशील का सिद्धांत था वो क्या कहता था कि हम जो है अन्य देश में, चाहे वो, वो देश कितना ही कमज़ोर क्यों ना हो, उसके जो आंतरिक मामले हैं उसमें जो है हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो इस चीज़ को जो है धक्का लगा। इस व्यवस्था के कारण विकसित राष्ट्र का विकासशील देशों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप बढ़ रहा है, जिसने दक्षिण के देशों में राष्ट्र राज्य की परंपरा के परंपरागत रूप से चली आ रही अवधारणा को संकट में डाल दिया है। जो दक्षिण के देश है या फिर हम बोल सकते हैं जो विकासशील देश है, उन देशों की जो परंपरागत रूप से जो धारणाएं चली आ रही है उनको जो है संकट है, ठीक है। इस धारणा, इस अवधारणा से बहुत से जो राज्य हैं वो टूटे हैं और बहुत से राष्ट्र के जो आंतरिक मामले हैं, ठीक है, जो विकसित राष्ट्र है वो विकासशील राष्ट्रों में क्या बोल के हस्तक्षेप करते हैं कि हम तुम्हारे कल्याण के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, बट ये सिर्फ बोलने के लिए होता है, ठीक है। उनका जो मकसद है उस देश में जो है, अ, क्या करना होता है, उस देश के जो आंतरिक मामले हैं उनमें हस्तक्षेप करके जो है अपना लाभ सिद्ध करना होता है और कुछ उनका मतलब नहीं होता। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये वर्तमान विश्व व्यवस्था की जो रूपरेखा है वो इजीली समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे। आगे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है गुटनिरपेक्षता का सिद्धांत। अब हम जानेंगे कि जो नेहरू की जो गुटनिरपेक्षता का सिद्धांत है वो क्या था।
तो अगर हम टोटल मिला के बात करें, गुट गुटनिरपेक्षता के अर्थ का बात करें तो इसका मतलब होता है किसी भी गुट में शामिल ना होना। शीत युद्ध के टाइम पर विश्व व्यवस्था जो है वो दो गुटों में बटा हुआ था, अमेरिका और सोवियत संघ, जो दोनों जो है अलग अलग विचारधाराओं का नेतृत्व कर रहे थे। अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा से प्रेरित था और जो सोवियत संघ है वो समाजवाद से जो है प्रेरित था। तो ऐसे में जो विश्व स्तर पर जो पूरा विश्व है वो दो भागों में बटा हुआ था, दो गुटों में बटा हुआ था। ऐसे में जो भारत है इसने गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाई, दोनों गुटों में से किसी भी गुट में शामिल ना होने का जो है डिसीज़न लिया। दूसरे विश्व युद्ध के बाद शक्तिशाली राष्ट्र छोटे, कमज़ोर और निर्धन राष्ट्रों को परमाणु हथियार का भय दिखाकर अपने नियंत्रण में करना चाहते थे। दोनों महाशक्तियाँ प्रतिस्पर्धा के कारण छोटे छोटे राष्ट्रों को अपने गुट में घसीटना चाहती थी। इस व्यवस्था ने अनेक विकासशील देशों को अंतर्राष्ट्रीय जो संकट है उसमें डाल दिया था, जिस कारण अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्था है इसमें बिखराव आने लगा था। शीत युद्ध के कारण अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में लोकतांत्रिक व्यवस्था का क्या हो रहा था, पतन होने लगा था। इस स्थिति में गुटनिरपेक्षता एक ऐसे सिद्धांत के रूप में विकसित हुई जिसका उद्देश्य, अब गुटनिरपेक्षता का जो उद्देश्य है वो क्या था, उद्देश्य था जो शक्ति की राजनीति है इसके विरोध में विश्व स्तर पर प्रेम, सहयोग और सौहार्द का जो वातावरण है इसके द्वारा एक नए परिवेश का निर्माण करना था। यह साम्राज्यवाद का विरोधी था, ठीक है, साम्राज्यवाद के विरोध में जो है इसका उदय हुआ था। इसका उद्देश्य राष्ट्र की जो स्वायत्तता है इसका आदर करते हुए भयमुक्त विश्व राजनीति का निर्माण करना था। गुटनिरपेक्षता जो नेहरू जी थे वो गुटनिरपेक्षता की नीति के द्वारा क्या करना चाहते थे, बीसवीं शताब्दी में जो एशिया और अफ्रीका के जो राष्ट्र स्वतंत्र हुए थे उनको एकता के सूत्र में बांधना चाहते थे और सभी को एक अलग अलग इकाई के रूप में देखना चाहते थे। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के अंतर्गत राज्यों की जो आंतरिक सहयोग है, आंतरिक सहयोग की जो भावना है उसको विकसित करना चाहते थे ताकि विश्व में क्या हो सके, विश्व में शांति व्यवस्था स्थापित हो सके, ठीक है। और ये शांत, अगर विश्व में शांति व्यवस्था स्थापित होगी तो ये व्यवस्था कैसी होगी, ये व्यवस्था जो शक्ति की राजनीति है इससे बिल्कुल अलग होगी। गुटनिरपेक्षता की नीति ने विश्व में जो भारत का स्थान था ये बहुत ऊंचा किया, ठीक है। 1950 से 60 के दशक में जो गुटनिरपेक्षता की नीति है ये बहुत ही लोकप्रिय हुई थी और 1950 से 1960 तक का ये जो टाइम पीरियड है ये गुटनिरपेक्षता की जो नीति है इसका स्वर्ण काल कहलाता है।
1970 तक भारत की विदेश नीति का जो लक्ष्य और जो साधन है, या फिर हम उद्देश्य और जो साधन है बोल सकते हैं, ये शक्तिशाली था। पर धीरे धीरे जो है इसका पतन हो गया, क्योंकि जो गुटनिरपेक्षता की नीति थी या भारत की जो वैदेशिक नीति थी वो जो है उन्नत नैतिक आचरण से जो है सुसंस्कृत थी। पर क्या हुआ था, पर उन्नीस सौ बासठ में जो है चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया, जिससे जो गुटनिरपेक्षता की नीति है, भारत की जो वैदेशिक नीति थी, उसको बहुत धक्का लगा था, क्योंकि जो भारत है इसका संबंध चीन के साथ अच्छा था और भारत को नहीं लगता था कि चाइना जो है भारत पर आक्रमण कर देगा। ठीक है, नेहरू जी ने नहीं सोचा था कि जो चाइना है वो भारत पर आक्रमण कर देगा, पर ऐसा ही पर ऐसा नहीं हुआ। जो चाइना है उसने भारत पर आक्रमण कर दिया और भारत को जो है इस चीज़ का अंदाज़ा तक नहीं था और भारत को जो है इसका बहुत बड़ा धक्का लगा। तब गुटनिरपेक्षता की नीति ने भारत की कोई मदद नहीं की, जिससे भारत की महत्वाकांक्षा धूमिल हो गई। इस नीति इस नीति की इस दृष्टि से भी आलोचना की जाती है। इसी वजह से, क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में जो है गुटनिरपेक्षता की नीति ने भारत की कोई हेल्प नहीं की और चाइना ने जो है भारत पर आक्रमण कर दिया, इस वजह से जो है गुटनिरपेक्षता की नीति की जो है आलोचना की जाती है। ठीक है, जो आलोचक है उनका कहना है कि गुटनिरपेक्षता की नीति ने भारतीय सुरक्षा की जो समस्या है इसको कोई भी महत्व नहीं दिया था। आज का जो आधुनिक परिवेश है इसमें विश्व की जो समस्या है ये बदलती है, मतलब बदली है समय के साथ साथ विश्व की जो समस्या है ये बदलती रही है। सोवियत आ, क्या हुआ है, सोवियत संघ का विघटन हो गया और अमेरिका, शीत युद्ध के बाद क्या हुआ, सोवियत संघ का विघटन हो गया, अमेरिका जो है महाशक्ति के रूप में स्थापित हो गया। ठीक है, इसीलिए गुटनिरपेक्षता की नीति जो है भारत ने क्यों अपनाई थी, क्योंकि उस टाइम पे वर्ल्ड लेवल पर जो है दो महाशक्तियाँ थी। बट समय के साथ साथ क्या हुआ, सोवियत संघ का विघटन हो गया, एक महाशक्ति मतलब ख़त्म हो गई, बिखर गई, तो दूसरी महाशक्ति मतलब अमेरिका ने जो है अपना प्रभुत्व विश्व स्तर पर जो है स्थापित कर लिया। इसीलिए अब कुछ जो विद्वान हैं वो गुटनिरपेक्षता की प्रासंगिकता पर जो है प्रश्न उठाने लगे हैं, प्रश्न करने लगे हैं। पर हमें ये भी मानना पड़ेगा या फिर ये भी मान्यता रही है कि जो नेहरू की वैदेशिक नीति है, ठीक है, नेहरू जी की जो वैदेशिक नीति है ये सैन्य बल की जो वैदेशिक नीति है इससे अधिक कुशल और सक्षम थी और जो कूटनीतिक तौर पर समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से चाहती थी। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये जो टॉपिक है गुटनिरपेक्षता का सिद्धांत और जो विश्व की रूपरेखा है आधुनिक समय में, ये जो दो टॉपिक है आज के, अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई टॉपिक क्लियर नहीं हुआ है या फिर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई कर दूँगी। ठीक है, और हमारा जो सेकंड चैप्टर है ये यही ख़त्म होता है। हम नेक्स्ट वीडियो में थर्ड चैप्टर के बारे में बात करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखी, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.